नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज सुबह के इस रिपोर्ट में। तो 2019 से 22 सेशन वाले पार्ट वन के जितने भी स्टूडेंट्स जो है अभी प्रतीक्षा कर रहे हैं पार्ट वन के रिजल्ट्स का, तकरीबन एक लाख बाईस हज़ार दो सौ तिरपन छात्र एवं छात्राओं का जो है रिजल्ट आना था, लेकिन कुछ ही स्टूडेंट का है, लगभग जो है चार सौ पाँच सौ स्टूडेंट का रिजल्ट दिखा, उसके बाद जो है वेबसाइट क्रैश हो गया। इसके लिए जो है आज अखबार में जो है कुछ जो है खबरें छपी है, जो कि दैनिक जागरण में छपी है, और इसमें जो परीक्षा नियंत्रक ने अपना बयान दिया है, क्योंकि लगातार जो है छात्रों का जो है सवाल रहा परीक्षा नियंत्रक से कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, हमारे रिजल्ट में गड़बड़ियाँ क्यों हुई, ऑड नंबर में नंबर क्यों दिया गया, साथ ही साथ हमने जो प्रैक्टिकल की परीक्षाएँ दी थी लेकिन उसमें जो हमें एबसेंट कर दिया गया। इसको लेकर के जो है परीक्षा नियंत्रक ने जो है कुछ बयान दिया है। तो अभी जो है रिपोर्ट आप देख रहे हैं जिसमें कि यहाँ पे लिखा है कि स्नातक के परिणाम में हुई बड़ी गड़बड़ी, सुधार के नाम पे जो है बंद किया गया पोर्टल। तो आपको जो है तीन चार दिनों से जो रिजल्ट नहीं दिख रहा है, आज चौथा दिन हो जाएगा, तीन दिनों से तो रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिला। कुछ छात्रों छात्राओं को रिजल्ट देखने को मिला तो उन्होंने बताया कि ऑड नंबर में नंबर कैसे आ सकता है। तो ऑब्जेक्टिव हुई थी परीक्षा, प्रत्येक प्रश्न जो थे दो अंकों के थे, तो विषम अंक कैसे मिले, यानी कि ऑड नंबर कैसे मिले छात्र छात्राओं को। इसके लिए परीक्षा नियंत्रक ने क्या जवाब दिया है कि परिणाम में जो है गड़बड़ी का हो रहा है सुधार, कुछ छात्र एवं छात्राओं को पाँच अंक तक दिया गया है ग्रेस। तो ग्रेस के नाम पे जो है कहा गया है कि आप सभी को ऑड नंबर देखने को मिल रहा होगा आपके रिजल्ट पे। तो आपको क्या लगता है कि ये ग्रेस मार्क्स दिया गया है? क्योंकि मुझे नहीं लगता है यहाँ पे सरासर जो है यूनिवर्सिटी की गलतियों को छुपाया जा रहा है। जो अभी हालत हुई है उसे जो है बयां नहीं किया जा सकता है, क्योंकि बच्चे जो है यहाँ पे बहुत गुस्से में भी है, साथ ही साथ हताश है, परेशान है, क्योंकि उनका रिज़ल्ट जो है या तो शो नहीं कर पा रहा है, किसी का शो किया है तो उनको रिज़ल्ट में मतलब कम नंबर है और परेशान है, कईयों को प्रमोटेड तक करा दिया गया है। तो यहाँ पे सिर्फ यूनिवर्सिटी अपनी बातें कह करके बच जाती है। यहाँ पे जैसा कि हालांकि रिपोर्ट आप देखेंगे, बिहार विश्वविद्यालय की ओर से स्नातक दो हज़ार उन्नीस से बाईस सेशन की जो परीक्षा का परिणाम महज दस दिनों के अंदर में जारी किया गया है। तो ये कोई इतिहास रचने वाली बात थी यूनिवर्सिटी के लिए, लेकिन तब जब यूनिवर्सिटी परीक्षा परिणाम को जो है सही तरीके से जारी कर पाती। पचास प्रश्नों के उत्तर देने थे इसमें, लेकिन बच्चों ने कहा है कि हमने जो पैंतीस पैंतीस नंबर का सही अटैम्प्ट किया है, फिर भी जो है नंबर हमें दिया गया है चालीस पैंतालीस ऐसे करके नंबर दिया गया है। तो यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी की खामियां हैं, लेकिन यूनिवर्सिटी छुपाना चाहती है हर बात को। अब यहाँ पे कई छात्रों ने जो है बताया भी, एल एस कॉलेज के कई छात्रों ने बताया है कि पैंतालीस अंक दिया गया है, ऑड नंबर में मार्क्स दिया गया है, साथ ही साथ हमने जो प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन दिया था वहाँ हमें एबसेंट कर दिया गया है, प्रमोटेड करा दिया गया है। तो इसको लेकर के परीक्षा नियंत्रक ने कहा कि ये तकनीकी गड़बड़ी हो सकती है कि आपका जो है रिज़ल्ट गड़बड़ हो गया होगा, आप प्रमोटेड हो गए या एबसेंट हो गए होंगे। तो इसे लेकर के जो है अभी बताया गया है कि जो समस्याएं हैं उसे सुधार किया जा रहा है और पाँच अंक तक जो है ग्रेस मार्क्स आप लोग को दिया गया है। अब जो एजेंसी है उनको इस बात की खबर दी गई है और वो लोग जो है सुधार करके जो है रिज़ल्ट को जारी करेंगे। अब कब तक के रिज़ल्ट जारी करेंगे इसका भी अनुमान कोई लगा नहीं सकता है, लेकिन रिज़ल्ट को दुरुस्त करने में तकरीबन तीन से चार दिनों का समय और लग सकता है। तो आप पहले ही ऐसे काम कर लेते, यानी समय ज़्यादा ले लेते, रिज़ल्ट को बाद में ही जारी करते, क्या ही दिक्कत हो जाता। ऐसे पहले रिज़ल्ट को जारी करके फिर बच्चों को दुविधा में डाल करके, कई बच्चों का फेल रिज़ल्ट शो करके आप अगर उसे बाद में पास करा भी देते हो तो यहाँ पे क्या ही देखने को मिलेगा। लेकिन अब देखना ये रहेगा कि तीन से चार दिनों का जब समय लेगी यूनिवर्सिटी, इसमें जो है रिज़ल्ट क्या सही तरीके से फिर से जारी कर पाती है कि नहीं कर पाती है, क्योंकि पेंडिंग रिजल्ट्स का जो है पहले ही आंकड़ा बता दिया गया था और उनका नाम और लिस्ट जो है सौंप दिया गया था यूनिवर्सिटी को। यूनिवर्सिटी ने हर कॉलेज को जो इन्फॉर्मेशन भी दे दिया था कि हाँ इतने बच्चों का रिजल्ट पेंडिंग में गया है। लेकिन जब बात आई मेन रिजल्ट्स की, यानी कि साफ़ सुथरे रिजल्ट्स की, तो वहाँ पर भी जो गड़बड़ियाँ देखने को मिल गई कि वेबसाइट क्रैश कर गया या फिर जो है जब नंबर देखने को मिला तो ऑड नंबर में नंबर्स आए हैं, कई छात्रों के जो है एक नंबर ज़ीरो नंबर ऐसे करके आए हैं। तो यहाँ पर टेक्निकल इशू का बात जो है कह करके परीक्षा नियंत्रक भी निकल रहे हैं, क्योंकि परीक्षा नियंत्रक को भी सही तरीके से जानकारी नहीं मिल पा रही है जो भी टेक्नीशियंस है उनके तरफ से। अब क्या ही कहा जा सकता है। तो अब आपका क्या कहना है नीचे कमेंट एक बारी कर दीजिएगा। और ये आज की रिपोर्ट थी दैनिक जागरण की, आप लोग वहाँ पर जाकर विस्तार से जो है इस खबर को पढ़ सकते हैं। तो तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।
गजब टोपीबाज आदमी हो।